लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें हमे वत्म बेगर्म है हातर है जिये तुझे, बड़े तुझे, बड़े तुझे आवतन तेरी छबी समारे, आ नजर तेरी हम उतारे एंगरी समेने झाने और मनले तुझे, बड़े तुझे हमें मतन बेगर्व है, हागर्व है, जी ये तुझे, मने तुझे, मने तुझे अर्जुन राडावत हत्यारा है, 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 अर्जुन राडावत हत्यारा है लड़िए How to do लड़िए लड़िए हराए लड़िए वढ़ubाव वढ़住 ускल आजू रणाम खत्यारा है, पत्यारा है, पत्यारा है. अर्जुन को भाजी दो, भाजी दो. अर्जुन 엄 को अर्जुन ऑनकों, हासी दो, हासी दो झाल जाला जालो जते कर दो हाट जना तक को जो जाला जालो जालो जचा जालो जते कंदे प्त मात्रा जी एड़, जल जञ àलो जुम से फ्त गटान जालो यायायम्वावावावावावावावावावावाव। यूर आउनर, यह है एसीपी अरजुन रनावत, जिसने एक नवंबर की रात मुख्यमंत्री के फार्म हाउस में घुजकर, नहायती बेरहमी से, उप्प्रमुख्यमंत्री भद्धिनात्रिवेदी, मुख्यमंत्री के पुत्र मुन्नात्रिवेदी, पुलिस कमिशनर यश्वन देश पांडे के बेटे चंदरकान देश पांडे, पुलिस इंस्पेक्टर अवस्थी, एडवोकेट कुल करनी, सताधारी दल के छे मेलेज, और कुछ पुलिस और सरकारी अफसरों सहेद, कुल मिला कर, 18 लोगों का बेरहमी से कतल किया है, यूर ऑनर, ये कानून का रक्षक नहीं, बक्षक है बक्षक, इस सामुही खप्याकान से इस दिना केवल, सरकार या पुलिस, बलकि समुची मानवता को कलंकित किया है, ये मौकाई वारदात पकीची कुछ तस्वीरे हैं, यूर ऑनर, इस भीशन हत्याकान की तफ्तीश और इसके पीचे छिपेवए शड़िंत्र का पता लगाने के लिए, पुलिस इस आरोपी को 15 दिनों के रिमांट पर पुलिस हिरासत में सौंपे जाने की मांग करती है। अर्जुन रानावत, तुम्हें इन आरोपों के बाहरे में कुछ कहना है। नहीं। सरकार ने तुम्हेरे उपर 18 निर्दोष नागरिकों की हत्या का आरोप लगाया है। और पूश ताज के लिए 15 दिनों का रिमांट मांगा है। इस दौरान तुम्हें कुछ चाहिए। किसी चीज की जरूरत है तुम्हें। हाँ है। वो क्या। मात। आरोपी अर्जुन रानावत को 15 दिनों की रिमांट पर पुलिस कस्टडी में सौपा जाता है। अपने आपको मांसिक रूप से सौ प्रतिशत संतुलित बताते हुए। रानावत ने कहा कि उसने पूरे होश वास में ये नसंघार किया है। जब जज ने उससे अंतिम बात पूछा कि उसे किसी चीज की जरूरत है तो उसने वही जवाब दिया। मौत। बंदन सचनानी आज तक मुंबई। मौत। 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 झाल झाल मौत। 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 झाल यashvanтëlίPoday यह चारशी तया किया तुने है यह सर्फ हत्यारह वो सर्फ हत्यारह नहीं है राक्षष्त है राक्षष्त हा यह देख यह देख मुझसे मेरा बेठा मेरा भाई मेरा दमा ची लिया मेरी बहु मेरी बेटी की मांगे संदूर मचा डाला अरे तेरा बेटा भी तो खा गया वो उसका गम नहीं है तुझे अरे हमारी चिताओं को आग देने वाला कोई बाकी नहीं छोड़ा उसमें हमारा वंशनाश का डाला वंशनाश सुनो त्यागी जी दुराचार व्यभीचार भ्रश्टाचार देश द्रो और गद्दारी तक जितने भी जुर्म आपकी कानूं की किताबों में लिखे हैं न सबके सब उस हरामी के मत्ते मर दीजिए सारी के सारी धराये ठोक दीजिए उस पर स्क्यूज मी सर मैं राडावत को पिछले तेरह साल से जानता हूँ वह त्यारा जरूर मगर वो देश द्रोही या भ्रश्टाचारी नहीं है क्या कहा तू नहीं कि जब हमने कह दिया कि वो देश द्रोही है तो वो है अबरा कहा कानून है और हम इस प्रदेश की अदालत है अगर किसी भी अफसात की आँखों में हमारे पेटे के हत्यारे के लिए प्यार क्या जुबान पर हम दर्द ही नजर आई तो हम उसकी आँख कान जुबान कटवा के इस शेहर से ही नहीं इस दुनिया से भी उठवा दूगा समझ गे तुम लोग प्रदाट प्रदाट झाल झाल खोल दो इसे इनका अग्जाद पे दस्तिकत करो अर्जुन रानावत तुने मेरी कलोते बेटे का कतल किया है जब तक अदालत तुझे सजा नहीं देती मैं तुझे इस कैद में हर रोज एक नई मौत मारूंगा देश पांडे जी इसने इन काग्जाद पे दस्तिकत नहीं किये बलकि अपनी जिन्दगी मौत के हवाले कर दी है आई अध्यूसे पहारे बीते आज आज अदालत में तुम तो है अध्यूनाश्रय क्यों डाल दिये तु बता था क्यों ने दुनिया को कि और ने इन्नलशंगार क्यों किया है तुझ्वे कि अपने लें मौत क्यों मांगरा है पेथ kayu मंगरा है क्योंकि मैं अपना अंतिम संस्कार कर चुका हूँ मैं इस शरीर इस जन्म से मुक्ती चाहता हूँ माँ, बाज के बाद आप और रखी मुझे या मिलने मदा ना क्योंकि हिंदु धर में माँ, बेहन, शम्शान नहीं जाय करती माँ, इस जन्म में इतनी साथ था मेरा मा तुम मत बनाना, मैं फिर लट कर रहूंगा अपने बागवां से कहना, कि अगली बार मैं तरह पेटा बन करी जन्म में आदर नियर समर सिंग जी आपको और आपके आदर्शों को मेरा अंतिम प्रनाम मैं आपके सिद्धान तो इस पुलीस फोर्स, इस वर्दी और इस ड्यूटी को त्याक चुका हूँ मेरी आपसे एक अंतिम प्रार्टना है सर, तुबारा कभी मत कहिएगा सत्य में विजह दे क्योंकि सत्य तो ये है कि इस नपुन्सक समाज में अंतिम विजह सदा असत्य अधर्म और अन्याएकी ही होती है, मैं आपको बताना चाहता हूँ सर, कि हम सिपाही, महद इक सरकारी मशीन नहीं पुलीस स्थाने के बार हमारी भीग दुनिया है, जो आपके बताय रास्ते पर चलते हुए, न जाने कहां खो गई तो तू अभी तक यहीं है, मंदिर नहीं गया, मैंने तुछे कहा था न बेटे मा, मैं मंदर जा के क्या करूँगा चल तुने बॉडी बहुत बना ली, चल कर भगवान को भी मना ले बेटे तु चाहती कि मैं मंदर जाओं, भगवान की पूझा करूँ? हाँ, बड़ा ऐसान होगा मुझ पर कहा लेके जा रहा है? इधर हाँ, यहाँ बैट अच्छा जैमा जगदंबे, जैमा दुर्गे, जैमा काली, जैमा सरस्वत अरे पगले, तु क्या कर रहा है? तेखने रही हूँ मा, मैं अपने बगवान की पूझा कर रहा हूँ किसीने सच कहा है, क्योंकि भगवान एक ही वक्त हर जगा नहीं हो सकते ना, इससे लिए उन्होंने मा को बनाया है मा, तु ही मेरा मंदिर, तु ही मेरा सब कुछ है बावला हो गया है तु, एक अधने इंसान की तुन्ना भगवान से नहीं किया करती, बैठी अच्छा, 1984 के दंगे यादे मा, जब एक छोटा सा बच्चा, अपने माबाप के लाश पर रो रहा था उस वक्त भगवान नहीं, तु आय थी मा, मेरी असली माने तु मुझे सिर्फ जनम दिया है तुने मुझे जीवन दिया है, मेरा वजू सिर्फ तुछ से है, सिर्फ तुछ से है मा राखी को तु मैंने जनम दिया है, मगर तु तु मेरी कलेजी का टुकड़ा है, तुझे पाकर, फिर भगवान से मैंने कुछ नहीं मांगा क्यों जूर बोल रही हो मा, तुभा से लेकर शाम तक तुम भईया की सलामती की पूजा करती रहती है, और फिर भी कहती हो कि तुम भगवान से कुछ भी नहीं मांगती ए राखी, चुप, चलती है तु, क्योंके मा मुझसे जादा प्यार करती है क्या, चलती हूँ तुम से, माय फुट अरे बाप, ने बाप, मा ये तु फुल जगडे के मून मे अई है जगडा करने नहीं, मैं आपसे सिर्फ इतना कहने आई हूँ कि मैं कॉलिज आरी हूँ और आपकी परसे मैंने हजार रुपे ले लिये हैं देखा मा, पुलीस वाले के घर में डाका ए, डाका नहीं डाला, अपना हक लिया है मैंने पाइदोवे, आपका नाश्ता लगा दिया है जब आप मा बेटी का भरत मिलाब खतम हो जाए तो क्रिपा करके खा लीजेगा चलती हूँ, बाई बाई मॉम देखा मा, राकी केतनी बड़ी हो गई है हाँ बेटी, जब एठी बड़ी हो जाती है तो मा की सीने का बोज बढ़ जाता है कैसी बाते करती हूँ मा, काय को कभी अपने सिंग भारी लगते तुझे राकी की शादी की चिंता है ना, हाँ फिकर मत कर, तेरा ये बेटा, अपनी बहन के ऐसी दुमदाम से शादी कराएगा कि पूरी दुनिया देख तेरा जाएगी देखा साब, एक हीरो का भी क्या जलवा होगा जो हकीम लुक्य का जलवा है शल्ट अरे ऐसी भी क्या जल्दी है साब आपन भी इंसान हैं, काय को जानवर के माफिक घसीटता है हैदर सर्फ, एक सूटा मिलेगा क्या चुप चाप चल यार के जने, एक बार जज तुझे पुलीस का स्टेडी में दे दे, फिर लॉक अप में तुझे खूप सिगरेट फिलाँगा यह तो जज का फैसला ही बताएगा ग्रांट रोड में इनके बियर बार से हैं, और अपने बार में ये चकला चलाते हैं यूर अनर जिस्त वक्त ये पुलीस वाले हकीम लुका पर वेशा के नातकान काटने का इल्जाम लगा रहे थे उस वक्त ये बेचारा ग्रांट रोड में तो क्या मुंबई शेहर में नहीं था ये तो लखनो गया हुआ था पारिटी के प्रचार के लिए यूर अनर ये रहा पुलीस के मक्कारी का सुबूत ये है लखनो का एरटिकेट ये है लखनो के गेस्टाउस का रजिस्टर और यूर अनर ये है उस लखनो गेस्टाउस के मैनेजर जूट बोता है ये कुटकरदी इम लोग का एक भड़वाए ये सलहरमी मासूम लड़तों से घंदा गरवाता है सुना सुना आपने यूर अनर ये है हमारी मुंबई की आदरिने पुलिस अदालत में खड़े होकर गालिया दे रही है अगली बार आपने इस अदालत में बेहुदा शब्दों का इस्तेमाल किया तो आप सस्पेंट कर दिये जाएंगे अदालत को मजाग बना रखा है बगएर सुबूत या गवाह के लोगों को पकड़ कर ले आते हो इस पार मैं आपको चेतावनी देखकर छोड़ रहा हूँ आइंदा इस तरह के मसले लाकर अदालत का वक्त जाया ना करें अभ्यूक्त को बाइज़त परी किया जाता है थैंक्यू मिलाड हजार बार तुझसे कहा है कोट में तमीज से पेशाय कर वो हमारी कमीज भाड़े जा रहे और तू कहता है कि तमीज मेर है क्यो अरजुन साहब उतर गई ना कोट में पतलून आप उन बोला था वकील साहब आप उन डंके की चोट पे बोला था के इस बार भी हकीम लुका ठूट कर दिखाएगा क्यों? क्या उखाडा तुने वो क्या है ना साहब आप उन्से दुश्मनी तुम्हारे लिए खतर और तुम्हारी बहिन के लिए भी खतर है अना है तुम्हारी बहिन बहुत खुबसूरत है साहब क्याएगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो एक सबस्टनेे का लेज़ उड़वे को हर विए थीक टिरत हुआआ लज़गा समय जिए फुरत मैंगा पड़े एसको हर दो अथ पर दो जो यदु कर दो और दो जो दो तू मेरी वर्दी उतारेगा, आउ धार, अर्जुन, ले जा इसको, यह जा रहो मैं, लेकिन समझाओ इस सिरो को, वकील से दुश्मनी बहुत महेंगे पड़ेगी इसको, चल लोगा भाई, चल, चल ना, बस अर्जुन, इनफ, बहुत हो गया, क्या बसकर, तू साल हमेशे मुझे रोग देता है, वो हरामी को ते कप पिला हकीम लुका, हमारे मूँ पर थुकर चला गया, और हम कुछ नहीं कर सके, और तू कहता के बसकर, यह देख, दिखता यह तुझे, सरकार ना हमारी कमर में बंदुग लड़का दिये, लेकिन हम इसे चला नहीं सकते, और वो साले बेंट के ठके, बीच सड़क पर गोलियां चलाते, और हम क्या करते हैं, क्या करते हैं हम, सिर्फ उन भड़वों को ले जाकर, मैजिस्ट्रेट के सामने खड़ा कर देते हैं, और फिर वो पुलकर नहीं आकर, उन्हें चुड़ा कर ले जाता है, और हम क्या करते हैं, इसे हाथ में पकड़ कर खड़े रहते हैं, वो मेरी बेन के बारे में बात करा था, तो कि मैं चुप बैटा, ये मेरी बेन, मेरी बेन क्या लगार रखा, राखे कैसे तेरी बेन है, मेरी कुछ नहीं, देख अरजुन, कुट्तों के भॉकने का जवाब मैं नहीं दे था, लेकिन अगर किसी रोज वो सुवर का बच्चा मुझे सही वक्त और सही मोड पर नजर आ गया ना, तो मैं उसे काट कर, गंदी नाली में बाहर दूँगा चलो ड़, पस भड़वे के लिए दिमाग खड़ाब करने के कोई जुरुत नहीं, आप चल चलते हैं, तुझा, मैं और बैठूँगा हाँ भई, आप क्यो आएंगे, आपकी जिननत के आने का वक्त यो हो गया है, तुप फिर शुरू हो गया, अबे साले, जो दिल में है, उसे जुबान पर लाने में शर्माता क्यों है, उसने तो लाखो बार अपने प्यार का इजहार किया है, और एक तू है के, हैदर, जाना जाताओं बाबा, आजकल किसी को नसियत देना ही गुना है, और सुन, जादा मत पीना, काड़ी तुझे जलानी है मुरा सया, सया, मुरा सया और चमपा जमेली, उपलकुल अकेली, उम्मासी भिलाई, उचिकले रे सया सया, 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 हो रा सया मुरा सया आया मया आया मया आया मया दिल की कमान पे जरुकशन खुर्ण दो जय को नोगा है जर नहीं को जगा के भगको नहीं दिन करूत दता जहीं क जोंड ऊएक कर दो जरुकशं पे कर दोता जोता不是 जरुकशं मेहा है लेचा, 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 लेचा हुरा सिया जोली पिसता आये रमा अरे जोली पिसता आये रमा वोना डड़ो हाये रमा जोकर तुमे हाये रमा जोजा जा जा ढाणी 정확े हाये रमा इन सर्णा आकर दसे ह agora आपरजे रमा जोजा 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 जीता जोजा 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 सेया, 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 सेया पया, परू तो पया सेया, पुरा सेया मुखण नमा आय, पुर्दिसे आय, पुच्च अखना मिलाई, मुच्च तेरे सहीया पुच्च मजचम देले, पुल कुल की ले, पुमर्दी प्याई, मुच्च तेरे सहीया स्याइ, स्याइ, सियाइ, स्याइ, स्याइ, उरा मुरा बॉरा лай्या सैय क्यूं जननत ? हर रोज की तरह आज फिर तेरा आश्चिक तुझे फ्लाइंग किस देकर निकल गया हम दर्दी के लिए शुक्रिया अरे जननत एक से एक मालदार तेरे कदमों में बिछे रहते हैं और तू है कि पुलिस वाले पर मार मिटी है आखर ऐसा क्या है उसमें तू नहीं समझेगी मेरी जन मालदार और दिलदार तो इस बार में टके के भाव मिलते हैं मुझे तो याँ हर मर्द की नजर में सिर्फ भूक और हवस नजर आती है लेकिन अर्जुन अर्जुन की नजर में मुझे इमान और इस्सत नजर आती है अरे पगली आखर कब तक उसके इंतजार में यूही बैठी रहेगी सारी जिन्दगी और अगर ये जिन्दगी कम पड़ी न तो अगली जिन्दगी भी उसी के नाम कर दूँगी ये जो मैं अंगुठी अपने गले में डाल की घुमती हूँ न इसे तो मुझे सिर्फ अर्जुनी परनाएगा ये नहीं समझेगी ये ये इस तो मुझे पैसे तो मुझे पकाते हूँ ये-ई ये-इ使क वे-इिन्दगी कि पैचाना अप उनको लुक्का हकेम लुक्का गूरता क्या है साब एकदाम मस्च हाविया मस्थ कौला मालक कौला अभी तक नत नहीं हो तुरे इसकी ऐसा एक से एक मस्च हाविया अप उनके पास तुम मांगेगा तो रोज तुमको नहीं देगा अब उनसे इजद से बात करने का क्या है इसद से बात इसदर लोगों से की जाती है बढ़ों से नहीं हाई! बड़ वाकिस को बोलता है, रहे? यह सड़क देख? एक दम सुन्सान. ना बंदा, ना बंदे की जात. इधर पन देख? देख? दूर दूर तक कोई दिखाई नहीं देता. अगर इस वग इधर इच, अपन तेरे को टपका डालाना, तो साला किसी को कोई सबूत, कोई गवाण नहीं मिलेगा. कि कौन एसीपी अरजुन रानावद को टपका कर चला गया? बस, कल सुबा अकबार में तेरा फोट हो. और कल राज से तेरी बहन, अपन के जीप में. चलता हूँ. सोचना जो अपन बोला, अब उनके लिए काम कर. नहीं तो, नहीं! लावारिस मौत. सच बोलता है. समसान सडक. लावारिस मौत. अगर मैं से यह मारतूं तो. यह लुका! हाँ, बोल. क्या बोलना तेरे को? मश्वरा देने का बहुत बहुत शुक्रिया. मश्वरा? मश्वरा छुक्रिया. झुक्ि झार. हुआ पहुआ हुआ है हुआ अओ अअ अरी । does पया रॉड़ी आराइड़ी अर्पिते रिन एंवा रहाराइड़ी तेर विप्तर में रहाराइड़ी जएी से रहाराइड़ी आराइड़ीश जए कि अपरे रहार! आराइ आराइड़ी एंवारी ए्ट! एक समसान सलक एक नपन्दान अपन्टेकी साथ और कलडबार में, मेरी नहीं, तेरी दस्विर्ट चपेगी, लावार इस मौत. नहीं! नहीं! अर्जुन रणावत, तुम्हेरे कल रात के कारणा में, मुंबई शेहर और सरकार को हिला कर रख दिया है, और तुम्हारे इस हत्याकान में, सारे पुलिस पोर्स को कलंकित कर दिया है. ये देखो, ये देखो, ये देखो, कोई हमें बर्दी वाला हुंड़ा, तो कोई हमें बर्दी धारी राक्षस कहरा है, राक्षस. तुम्हें इसका धंड भूगत नहोगा, उस काघज पर लिखो, कि गुसे में अपना आपा खोकर तुमने एह हत्याकांड किया है. यहत्यकार्ण मैंने गुष्से अप्रती शोद में नहीं, आत्मरक्षा में किया है, it was an act of self-defense. Act of self-defense, my fault? बेवकूफ मसमझी आप हमे, आत्मरक्षा में कभी कोई हमलावर के शरीर की सतरा हड्डिया नहीं तोड़ता, पीट के बल उसे लिटा कर उस पर अपनी गन की पूरी मेगजीन खाली नहीं करता, यह रही, याज की गई अटॉपसिक रिपोर्ट. क्या तुमने पुलिस नियमावली, पुलिस प्रोसीजर कोड नहीं पढ़ा, सबसे पहले अपराधी को चेतावनी दी जाती है, फिर हवा में, उसके बाद पैरों में गोली चलाई जाती है, और फिर, तुम कंट्रोल रूम में भी तो इन्फॉर्म कर सकते थे. You're right, sir. मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई. जब उसका रिवॉल्वर मेरी कंट्पटी पे था, और उसका घुड़ा दबने ही वाला था, तब मुझे कंट्रोल रूम फोन कर लेना चाही था. फिर हवा में एक फायर, और उसके बाद उसके पैरों में गोली मार देनी चाह के था, कि भाई सब रुख जाएए. एक पुलीस वाले को मार कर उसकी बहन को कोटे बिठाना कानून जुरूम है. मापी चाहता हूं, सर. लेकिन अगर मैं आपके बता है रास्ते पे चलता, तो मेरा नाम यहाँ नहीं. पुलीस थाने के बाहर, शहीदों के लिस्ट में लिखा गया होता. और आप यहां बैठकर चीच चिलाटनी कर रहे होते, बलके आँखों में आसो लिये, मेरी गोली से चलनी की कई लाश को तिरंगे में लपेट कर ब्योगल बजा रहे होते हैं. अगर आप एक इमानदार पुलीस ऑफिसर के खुण से पुलीस की निकम्य और नाकार इमिज को दोना चाहते हैं, तो आपका सुआगत है. किसी के पास कोई सबूत नहीं. कि ये किलिंग्स मैंने की है. मौका ये वार्दात पे ना आप मौझूद थे, ना आप और ना आप सर. सर, आप मुझे सिर्फ हत्यारा खोशित कर सकते हैं, साबित नहीं कर सकते हैं. और ये बात मैंने ही, अदालत में मेरा वकील गएगा, और किसी के पास कोई जवाब नहीं होगा. सर, इस हकीम लुका के खिलाव 38 मुकद में चल रहे थे. वो सुवर पुलीस थाने को घर, अदालत को चकला, और मुझ जैसे पुलीस वालों को अपना भड़वा समझ लगा था. क्या उखाड लिया था मने उसका? सर, बारा साल की इस पुलीस की नौकरी में, मैं इनके हाथों हजारों मौते मरते आया हूँ. मेरे पास सिर्फ दो ही रास्ते थे. या तुमें लुका के टुकड़ों पर बलने वाला कुटा बन कर, कानून की दलाली करता, या फिर ये वर्दी उतार कर, नामर्दों की तरह, सब कुछ चुपचाप सहता रहे था. नो सर, मैंने दला या नामर्द बनने से, इंकार कर दिया. सर अकर ये मुझरिम, अदालत से पर्योकर, निर्दोष नाकरिक बनकर आजाद खुम सकते। तफरेने मारकर, मैं इंस्पेक्टर अरजुन रणावत, खुले आम निर्दोष नाकरिक बनकर, आजाद क्यों नहीं खुम सकता। क्यों? और कुछ कहना है तुम्हें? नो सरु, तुम जा सकते हो कहता तो बिल्कु सकते है सर लेकिन अफसूस कि यही क्या जा सकता है यही तु सोचना पड़ेगा जादव कि ऐसे हालात में हमें क्या करना चाहिए नहीं जणाब अर्जुन को सजा देना इस समस्या का समाधान नहीं है तो फिर क्या है समस्या का समाधान? एंकाउंटर एंकाउंटर? जी हाँ, हम मुठ भेड में उन्हें पकड़ेंगे नहीं बलके उनका खात्मा कर देंगे उनका एंकाउंटर कर देगी जब अपराधियों को अपने सर पर हमारी ध्याशत मंदराती हुई नदर आएगी तब उनके पास सिरफ दो ही रास्ते होंगे समर्बन या मृत्यों सरंडर और डेट और तभी एक अपराध्मुख समाज का सपना साकार हो सकेगा क्या आप इसके लिए तैयार हैं आप क्राइम कंट्रोल स्कॉड तैयार कीजिए समर्सिंग जी हमारी सरकार आपके साथ है कि अनिकोश्चेंज नो सर इस मिशन के दवरान आपको धमकाने की आपको खरीदने की या फिर आपको मारने की तमाम कोशिच की जाएगी अगर लालत चटार से मेरे किसी सिपाई के कदम लड़ खड़ाए तो मैं उसे गुली मार दूंगा अगर सर मेरा इमान तक मगाया तो आप मुझे को लिमान दीचेगा कर दो कर दो कर दो कर दब गो औह लो औह ज्चेगा एलक प्रुड़ को एलक लाया जो एलकिन गुड़ करो दोर्ग टिल्ड़ के लोरता गजा लाया इवर रहा एलकिन टुड़ के लाया जो बादीत टुड़ कि लोरता है बॉड़ बहाँ कि अज़ झालार रे जडिए में अज़र आथ। गडिर कर फॉर देखे लाग कि नहीं झाल झाल बसे लाग किन ही ड्योलिस अबे हार कुटे ते तेंगतुमा फिर्ग बहुत हो गया भाई, आपका सिर्फ नाम सुनके, जिस मुंबई पुलिस का मूध निकल जाता था, वह इच पुलिस, आज तेरा दिन में अपना सत्ता ही छोकरा लोग को टपका ढाला, हाँ भाई, पच्चेस साल यहां बैठ के, जिस मुंबई पे हम हकुमत किया ना, उसे में हिला डाला यह मुंबई पुलिस, पुलिस आज की तारिक में मौत बन गली है भाई, ना गिरिफ्तारी, ना सरंडर, करेक खलास करने को बोलता है हो, कमिश्णर, भाई, वो साला सीम का हाथ पुलिस के सर पर, तभी तो साला दो टकी का इंस्पेक्टर बोलता है, कि जफर माजित, लगा उस साले आपोजिशन लीडर काशी तरवेदी को फोन, उसको बॉल, पुलिस वालों को तलितों, माइनारिटीज और भे गुनाहों का हत्यारा बताकर, विधान साबा में हंगामा खड़ा करवा दे फर्जी इंकाउंटर के नाम पे, प्रेस के जरीए, सरकार और पुलिस का जीना हराम कर डालो, कुर्सी हिला डालो उस साले सीम की ये सीम और कमिशनर को बताएगा मैं, जिस सरकार के बल पर उचकते हैं न ये लोग, उसे यहां, बाहर मुल्क में बैठकर, चलाता है सफर सुपारी जंगल राज है ये जंगल राज, अरे, गुंडा राज बना दिया है सरकार को और और ये पुलिस वाले, ये पुलिस वाले तो वर्दी पहन कर हत्यारे बन गए हैं, हत्यारे अरे, न वारंट, न गिरफतारी, न कोट कचेरी, सीधे माउथ मैं आपसे पूछताँ, सीम साब, ये क्या हो रहा है, क्या हो रहा है ये अगर विधान सब्बा की तरह यहां भी हंगामा करवाना है तो फिर इस मीटिंगा क्या मतलब है आखर समस्या क्या है आपकी समस्या नहीं सवाल है मंबई शहर की सड़कों पर खून की होली कब तक खेलती रहेगी आपकी यह पुलिस कब तक तब तक जब तक इस शहर का आखरी गैंक्स्टर खत्म नहीं हो जाता जब तक ग्राइम फ्री स्टेट का मकसद हासल नहीं हो जाता तब तक ओ मुखमंत्री जी जरा समझाईए अपने सरफरे कमिशनर को कि यह दलितों और माइनारिटीस के खुन की हुली खेलना बज़ गरे काशीत रवेदी जी खुन की हुली आप जैसे पॉलिटीशन्स खेलते हैं पुलिस नहीं मंदिर मस्जित के नाम पर देश को लड़वाया किसने तुमने बिहार में याद्वों को ब्रामन से यूपी में ठाकरों को दलित से और गुजरात में हिंदू को मुसल्मान से लड़वाया किसने तुमने चंद वोटों की खातर भाई से भाई को लड़वा कर उनकी लाशों पर सत्ता की रोटी सेखना आप जैसे नेताओं का काम है पुलिस का नहीं मानवादिकार के भख्षक यूमन राइस्ट वाईलेटर मुझ पर इल्जाम लगाता है मुझ पर तेरी सत्यनारान जोशी की सरकार को तो मैं चुटकियों में गिरा दूँगा चुटकियों में तख्ता पलड़ दूगा तेरा समझा तुझे कमिशना से हवल्दार बना दूँगा काशी त्रिवेदी किसके यूमन राइस्ट की बात कर रहा है तू उन गुंडों की जो इंसान को इंसान नहीं समझते जो बेकसूर लोगों पे गुलिया चलाते उनकी बीवियों को विद्वा और बच्चों को अनात बनाते है काशी त्रिवेदी तो उन लोगों की यूमन राइस्ट की दुआई दे रहा है जो इंसान है ही नहीं उनके साथ कैसा इंसान इंसान कंस्टरेशन दे आर इन्हूमन पास्टर्स वो सिर्फ एकी जबान समझते इसकी खामोश तो टके की पुलिस अफसर तू इनके बल पर उचक रहा है ना इस मुख्यमंत्री के दिन तो हवा हुए और इस कमिशनर का तबादा तो मैं मुख्यमंत्री बनते ही करवाऊंगा और रहा तू तो तुस्से हर रोज सलामी ना करवाई तो मेरा भी नाम काशी तरवेदी नाई तो फिर मेरी भी एक बात सुन ले काशी तरवेदी जस दिन मुझे तेरे खिलाफ कोई गावा मिल गया उस दिन तुझ चीफ मिनस्टर की कुर्सी बनाई अपनी अर्थी पर लिटा होगा और काशी तरवेदी मेरा एक वादा है तुझ से के तुझे कांदादने एक लिए एक आदमी भी नसीब नहीं होगा Mr. Encounter Specialist आपने शहर को Gestapo बना दिया है पिछले 30 दिनों में आपने शहर की सट्को को खून से रंग दिया है इसके बारे में आपको क्या कहना है क्या ये लोक तंतर की हत्यान नहीं है मानना होता के नाम पर कब तक हत्याए करवाते रहें आपको क्या लगता है जब हम उन्हें गरफ्तार करने जाते हैं तो क्या वो मुझरिम फूलों का हार लेके हमारा स्वागत करते हैं नहीं, वो खतरनाक हत्यारों से और गोलियों की बौचार से हमारा स्वागत करते हैं तब अपनी आत्मरक्षा में गोली चलाना हमारा मानवा धिकार है, हमारा लोकतांत्री का धिकार है क्या सारे human rights, criminals और terrorists के ही होते हैं, क्या सिपाही का कोई मानवा धिकार नहीं होता क्या हम सिपाही, इंसान नहीं Mr. Encounter Specialist, जफर सुपारी ने Encounter Squad के हर अफसर को, चांद से मार देने की धमकी दिये उसने पूरे Encounter Squad की, फिटलिस बनाई वो बड़वा क्या हिटलिस बनाएगा, हिटलिस तो हमने बनाई है ये लाल निशान देख रहे हो, इतने खुदा को प्यारे हो चुके हैं और बाकी के होने वाले हैं येलो हिटलिस्ट और कल अपने अकबार में चाप देना अगली बार जब जब जफर सुपरी टेलफोन पर इंटव्यू दे तो उससे कह देना कि हमने उसकी जमात और उसका नाम राशन कार्ट से काटना शुरू कर दिया है बार जब देना बाइ बाई हलो ए ए घर तक छोड़ने आओ यार अंदर नहीं बुलाओगी आम इन चाय वाई ओ चाय वाई हाँ हाँ आशिक हैं आपके प्यार करते हैं आपसे अरे इतना हक्तो बनता है यार ओ तो आईए मिस्टर विवेक आचारिया फ्लीज अंदर आईए आपको चाय भी पिलाई जाएगी और साथ ही भाईया से भी मिलवाए जाएगा भाईया घर में अंदर है पुलीस वाला है कब घर में कब पुलीस टेशन में कब किसका इंकाउंटर करने चली जाते हैं यह तो उपर वाला भी नहीं जानता अच्छा तो रेखा जी आमें राखी जी मैं चलता हूं क्यों चाय भाई नहीं पीजेगा चाय अब तो हलक से पानी भी नहीं उत्रेगा क्यों डर गया ना भाईया से अरे तुम्हारे भाईया से तो पूरा शहेड डरता है वो मुझे कम और बंदूग से ज्यादा बाते करते हैं धिशकें आओ धिशकें आओ धिशकें आओ अरे पुद्धु अगर तुम भाईया से नहीं मिलोगे तो मेरा हात उनसे कैसे मांगोगे नारम ये जिम्मिदारी आपकी है, मिस्टर विवेक आचार्या, सन ओफ जस्टिस आचार्या, भाईया से तो मैं बात कर लूँगी, लेकिन आप अपने डैड से कब बात करेंगे, उनकी फिक्र तुम मुझ पे छोड़ दो, एक बार हमारी शादी का केस उनकी अदालत में पहुचा, तो उनका फैसला ह हमारे ही हक में होगा, खूल? लव यू, यू टेक केर, ओके? बाई भाईया, वो वो एक लड़का है तुम्हारे कॉलज में बढ़ता है, PSC Final Year, नाम विवेक अचारिया, जस्टिस अचारिया का बेटा, और तुम दोनों एक दूसरे को चाहते हो आपको किसे पता भीया? पुलीस वाला हूँ, कोई दूद वाला नहीं सारे शायर की खबर रखता हूँ, मेरी बहन कब कहा किससे मिलती है, ये भी मुझे पता नहीं होगा, पेवकूफ समझती मुझे क्या तुम प्यार करती हो से? नहीं वाट? हाँ मुझे देखो गड़ चोईस तुमारी बहन को अपने घर की बहु बनाना मेरे लिए फक्र की बात होगी लेकिन याद रहे हम लड़के वले हैं हमारी कुछ शर्ते हैं यह सगाई कल होगी कल सर सर मगर हम इंतिजाम के लिए थोड़ से वाग चाहिए नो, नाथिंग डूइंग सगाई कल ही होनी चाहिए, इस नौड़ मगर सर बरखुरदार जल्दी तुमें नहीं जल्दी हमें है कल तुमारी बहन ने इरादा बदल दिया दूसरी नहीं मिल गी इसलिए सगाई की रस्म कल यहीं पूरी की जाएगी सोनी ये तो सोनी मेरी जाने लगती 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 सोनी मेरी जाने लगती सोनी ये तो सोनी मेरी जाने लगती सोनी मेरी जाने लगती सोनी मेरी जाने लगती कि सुझने इसमा घूर journaling मेरी सो Pokémon नौल जान लगदी एक ज्इद खौल, दिल खोए, मुच खौल, दिल खोए भीकोल, बोल दीवानी मेरी जान लगदी घाग लगदी हुआ है सपना तेरा सपना रखना सोजा रखना मखना क्या लगता है सचना अल तेरा सचना हो डूले तुम गाले तुने दूले चड़ जांगी घर से तु जाना होगा दिल से न जांगी सोन ये तो सोनी मेरी जान लगती अक जाद खोले दिल खोएंग जिक कोले दिल खोएंग ॥ici कोले बोले दिवानी मेरी जान लग दी सोने यतो सोना मेरा यार लग दा यार लगदा, यार लगदा तेराँ जा मेरा लगदा दिवाना तेराँ जार लगदा हएक ईजा मेरा लगदा सर आपका इंफोर्मर पांच्टोपच्वान आपसे मिलना चाहता है बेज दो संदर रैइच सर सलाम साहिब आओ अब बोलो क्या खबर लायो साहिब एकदम डिफनीट खबर है वो जफर सुपारी है ना उसने कमिशनर साहिब को मारने की सुपारी दिये लाये और जफर सुपारी का मेन हिटमैन है ना वो पपू कालिया मास्टर पिलानिंग कर रहे ला ऐसा है और अपने काम को अंजाम देने के लिए वो आज रात केन के नाइट कलब में अपने चारपांस सूटर से मिलने वाला है ठीक है तुम जा सकते है सलाम साहिब शर्ण बाला शर्ण भर्ण शर्ण शर्ण जजमाही, जजमाही, जजमाही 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 सुनने पहनी आग की चोली फिर भी इश्क ने आख ना खोली लुना तुने मुझे को मेरे सदम किश्कित दर्या में डूबे हम मर भी कई ना होगा हम पेर लिये फिर लेंगे जनम दिन परिशान है तिरा रिहान है तो जाने होगा क्या जाने होगा क्या तो जाने होगा है जाने होगा क्या तो जाने होगा क्या तो जाने होगा है जाने होगा है मैने तेरे पिया को भी हुप लगिया तेरे ना में लगोने लिया मैने सुच लिया करना है वही आने कभी जोगिया जाने होगा है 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 जच जच नही, जच नही, जच नही एक तेरी सवादल में कोई अर्मान नहीं बापी तो जूम रहा है मस्ती प्यासा है तेरा साथी तो में इखनी महाबत कारब है तेरे कार की मैं प्यासी एक आउख है तेरे बाबा है एक आउख नाशी तो में इखनी महाबत कारब है तेरे कार बाब तेक कार प्यासी तुम मेरी निशान जे मेरा भीवान जे आचाइने देखाई तुम मेरी तुम मेरी अर्षावा तुम मेरी तुम मेरी आचाइने आचाइने तुम मेरी देखाई पपुकल्या? यूर अर्ष्ट कि बखून कि फेका थे लोर कि जेजए खेकश जेजए ऑіш हे कि बखून कि देख़ा कि beginning अर्जुन हत्यार भेक वरना में लड़की को चांद से मार दूगा मैं कहता हत्यार भेक वरना लड़की चांद से जाएगी मैं अखरी बार कहता हूँ अर्जुन हत्यार भेक मैं कहता हूँ हत्यार भेक प्रण्ट प्रण्ट काशी तरिवेदी, मैं ने तुझे दूद वाले से उठाकर नेता बनाया, मैं नाइठी के MLA, आपोजिशिन का लीटर बनाया, किसके बास्ते है, इस दिन का बास्ते, वेदान सभा में बैट कर दूद देने के बास्ते, एक आशी, पपो काल्या पन गया, एक एक करके, अपनक सारा विकेट डाउन कर डाला, तेरे उस पुलीस कमिस्टर ने, पचीस साल का मुंबई शहर पर मेरा हकूमत, बरबाद कर डाला तुमारा मुंबई पुलीस, और उधर, I.S.I. के सामने, मेरे मूँ पर कालग पतवा डाला, कुछ करो नेता जी, को रास्ता ढूंडो, हमें इ रहा था कि पैसों के लिए तुमारा मुं का फटेगा, भाड़ो, भाड़ो अपना मुं, तो ध्यान से सुनो, जुपारी, मुख्यमंत्री सत्यनारान जोशी के सरकार, सिर्फ 11 एंडिपेंडेंट MLS के समर्थन पट्टी की है, और इन 11 में से 9 विकिने के लिए तयार है, कीम ठीक है काशी, गिराव सरकार, तुम्हें 60 करोड कल पहुँच जाएंगे तो समझ लो, जफ्र भाई, आप मुंबई शहर के प्रधान मंत्री बन गए, संत्री से मंत्री तक हर कोई अपना आदमी, सरकार हमारी और सल्तनत तुमारी विशेश समाचार आज तक, कल शाम पांच बजे, सत्यनाराण जोशी के नव निर्दल्य विधायकों ने, जनता पर हो रहे, पुलीस के अत्याचारों के नाम पर, सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया है असंतुष्ट विधायकों के साथ सुला करने के लिए, मुख्यमंत्री जी इस वक्त अंतिम प्रयास कर रहे हैं विशेश बुलिटिन समाप्त, बंदना सचनानी, मुंबई आज तक बजजात कहीं के खबर मिली? क्या? वही, काशी त्रिवेदी के सियासत के बाजार में नेता लोग सबजी की तरबिक रहे हैं और सत्ते नारेंट जोशी की सरकार गिर रही है इसका मतलब जानता है तू, अब नेक्स केजुल्टी हमारे कमिश्टर साब कर ट्रांसफर होगा जी तो चाता है, इन मादर साथों को भून के रख दू सालों ने राजनिती को वैशा बना कर चकले पे बिठा दिया हम प्याग पत्र देकर समर सिंग जी लोग तंद्र की हो रही इस निलामी में, हम हर्गी शामिल नहीं हो सकते मैं जानता था, आप ऐसा ही करेंगे और आपको शोबा भी यही देता है ये लिजे समर सिंग जीए और एक आगस पर आपके दस्तकत, मैं कुछ समझा नहीं सर, यह आप मुझे क्यों दे रहे हैं इस विश्वास के लिए बहुत बहुत धन्यवा जोशी जीए लेकिन आप जैसे निश्कलंग नेता को कलंकित करके स्वायम आरब मुक्त होना मुझे मनजूर नहीं है लेकिन समर सिंग जी वे शायद आपका तवारला करतेंगे मेरा अखबार बाजी करेंगे एंक्वारी बिठाएंगे आप चिंता मत कीजे जोशी जी मेरे आपके करमों का निर्णे अखबार नहीं कितिहास करेगा अफसोस मुझे सत्ता छोड़ने का नहीं बलकि इस बात का है कि अपराद मुक्त समाज का हमारा भियान अधूरा रह जाएगा मेरे बाद आपको रास्ते से हटा दिया जाएगा हमारे मकसद का क्या होगा आप बिलकुल फिक्र मत किजिए मुख्यमंत्री जी मैंने अपने नौजवान सिपाईयों के दिलों में ऐसी आग भढ़गा दी है कि सरकार बदल जाने पर भी ये अंडर वर्ल्ड वाले कुछ नहीं कर पाएंगे उनका उसी तरह से एंकाउटर किया जाता रहेगा जैसा के किया जाना चाहिए समर सिंग जी मुझे आपके साथ काम करने के उसर पर सदा गर्व रहेगा मुझे भी इस वर्दी को पहन कर ऐसे ऐसे लोगों को सलाम करना पड़ता है जो समान तो क्या अपमान के लाइक भी नहीं होते हैं लेकिन मैं आपको प्रणाम करता हूं सर आप राजनीती की दलदल में रहकर भी निशकलंग बने रहे लेकिन के रहे लोगों कि प्रणाम करता है मुन्ना ये बद्वी हम तुमसे कहे थे ना जोड़ेंगे तोड़ेंगे लड़ेंगे लड़वाएंगे तल बनाएंगे भिगानेंगे पर एक रोच एक कुरसी पर बैट के दिखाएंगे वो दिन आ गया रहे मुन्ना अब हम इस प्रदेश के राजा हैं और भागी सब हमरी प्रजा सुनो भाईयो तुम सभी मंत्रियों संत्रियों और अफसरों की इमानदारी क्या इमानदारी गुजरे हुए मुख्यमंत्री के साथ गुजर गई क्या अब हम जो कहेंगे वो आदेश होगा हम जो बनाएंगे वो कानून होगा सर कहो भोजले ग्रह मंत्राले से मेरी ट्रांसफर का ओर्डर लेकर आए हो आपको कैसे पता सर मैं जानता था सरकार बदलते ही नेताओं को अफसरों का तबादला करने की पुरानी बेमारी है भोजले समझाओ इन नेताओं को अब आदलों से इलाके बदलते हैं इरादे नहीं तानर जी तुम अपना ख्याल रखना और मुझे बराबर खत लिखते रहना तो मेरी ट्रांसफर की खबर आप लोगों को भी मिल गई इसमें परेशान होने की क्या बात है ऐसा तो आए दिन होता ही रहता है मगर सर जिन लोगों ने तेरा घंटों में सरकार और तीन घंटों में आपको बदल डाला ऐसे लोगों से भला दस बारा हजार की तुनखवा पाने वाले हम जैसे सिपाही कैसे लड़ सकेंगे अवस्ती इस वर्दी की कीमत पैसों में लगाकर तेश भर के मानदार सिपाहियों को काली मत दो अवस्ती पैसों के लिए आतंकवादी लड़ते हैं सिपाही नहीं सिपाही सिर्व अपने वतन की इज़त और मुल्क के हिफाज़त के लिए लड़ते हैं सुरी सर बेटे वो मेरी जगा दूसरे व्यक्ति बदर सकते हैं हमारे संकल्प और विचार नहीं सर आज से आपका संकल्प हमारे कर्तव यहोगा अब आपके दिल की आग हमारे दिलों में जल रही है सर सर जो आपने क्राइम फ्री स्टेट का सपना देखा है उससे अब हम पूरा करेंगे यही आपको हमारी गुर्दक्षना होगी साथ करोड़ खर्च किया है सरकार बनाने और किराने उसके बदले में साथ नहीं छेसो नहीं 36,000 करोड़ मुंबई वालों का खून चूस कर वसूल करूंगा मैं बिल्डर से लेकर एक्टर और डॉक्टर से लेकर प्रड्यूसर तक किसी को मत छोड़ों उनसे बोलो, जिन्दा रहना है तो हफ्ता बेजो बीवी बच्चों की सलामती चाहते हो तो जफर को पैसे बेजो मुंबई शहर में धंदा करना है यहां तक कि मुंबई शहर में सास भी लेना है तो जफर भाई को सलामी का पैसा बेजो यहाँ, यह सला पॉलीस वाला कर में घुस घुस के माराना मेरे चोकरे लोगों को इनके भी घार में घुस घुस के धंकाओ, इनकी मा, बहन, पीवी और बच्चों को ना माने, तो काट डालो सालों को बताओ पॉलीस को, तलना मांगता अपने इस बाप से जो आपके और गजर आपके और रखाशकर नापके और यूर आपके आपके लिए बाए यू थे करे और यू टो बाए मन मन वे में दूशने मॉम, अरे भाई कहा हो तुम? भाईया के आने का वक्त हो गया है, आपने पूजा की थाली सजाईगी नहीं मॉम वेर आ यू मॉम? मा भी न, उफ जरूर पूजा घर में बैठी होगी animal छुम, अीघ! अचाईयार मॉम जरूर ठी होगगी जरूर कर दो क्यारों थांड सुब जो कर दो कर कर दो गबरामात, तेरे को मारने नहीं, समझाने आया हूँ. जफर सुपारी को जानती है न तू? भार गाह रहता है, पर अक्खा मुंबे पे राज करता है. तेरे इंस्पेक्टर भाई जैसे लोग, मालिश करता है जफर सुपारी का. समझा अपने इंस्पेक्टर भाई को, जफर को बाप और एड़ा को बड़ा भाई मानने का, रोज सलाम बजाने का, ढरने का जफर भाई से. अगली बार समझाने नहीं आएगा मैं, तेरी इस मा का तुकड़ा तुकड़ा करके, तेरे को उठा कर ले जाएगा. और विशे भी, तेरी जैसे आइटम की जगा यहाँ पर नहीं, सफर भाई के हरम में है, आपन के पास. ओ शिट यार, क्या हुआ? चल्द बाजे में हम लोग राखी का गिफ्ट लाना ही बूल गए, अबे अली तुझे गिफ्ट की पड़िये, हम लोग अले डिल रेट है यार, राखी गुस्से में होगी चलना है, यार. यार कारी गुझे है कनायता लगी? राकी, को ना है ता, राकी, बताओ, प्लीस, हमेरा ये रा, जाफर सपारी काद मी तू राकी किताली सजा के राक, मैं तेरी सो गात लेके आता हूँ हाथ, बोल छोपड़ा, तू गोली, कैसा लेना पसंद करेगा विस्की के साथ, सोड़े के साथ, पानी के साथ, ने भाई, या फिर, टेरेक्ट, ने येडा भाई, मुझे माफ कर दो, माफ कर दूँ, सालाओ कमिशनर के टाइम पे, बहुत चर्बी आ गया था तुम लोगों को, ने येडा भाई, वो, वो, वो मैं, चाल, तीन खोका कैश, अपनी नई फिल्म का अवरसीज राइट्स, होम वीडियो, और म्यूजिक का कॉंट्रेक्ट लिके आ, चाल जहा, लाता हूं, लाता हूं, लाता हूं, छेमस कमाल झा भाईटना हूं, ऌर अछय का भाईटना हूं, वो, भाईछा का का की अचसारीने, नten क्थच स कगरेखारेण दो, ŵो, बहुत टा का अवाल जहीत चाल, वो. क्यों, क्या बोला था तु, हमारी मा के टुकड़े टुकड़े करेगा, हमारी बैन को उठाकर ले जाएगा नहीं, अइदर भाय, हाँ तो सफर सुपारी के भड़वे, चल, पहला दहशत मुंबई शर्म है, अब दमका पुलीस वालों को, नहीं, अरजुन भाय, हाँ तो एड़ा, अब तू बता, तू गोली लेना कैसे पसंद करेगा, पानी के साथ, सोड़े के साथ, हाँ, विस्की के साथ, बुल, या फिर, नहीं, डायरेक्ट, नहीं, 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 चोटे, एड़ा का फोन है, आड़ा बोल, बाई, ये लोग, एड़ा का फोन है, आड़ा बोल, को मार डाला, क्या, क्या, बख नहीं रहा, हकिकत बयान कर रहा हूं, जफर सुपारी, काउन है तू, मा, बो, से, मा, बो, से, हाँ, महाराष्ट्रा, पुलीस, सेवा, जफर सुपारी, नस्या, आएंदा मर्दों की बारात लुटने, हिजडों की टोलिक कभी मन पेज़ना, याद रखना, जफर, तुम जैसे गुंडों के लिए, पुलीस से बड़ा गुंडा, इस दुनिया में दूसरा कोई नहीं, जफर सुपारी, एक आखरी चिताउनी, तेरे लिए नो चार्ट शीट, सिर्फ टी फाइनल, यानि देथ फाइनल, जैहिन, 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 तुम लग दोनों पुलीस सेशन में, बताओ, कौन किसकी रिपोर्ट लिखाने आया है, सबसे पहले तो आप मेरी रिपोर्ट लिखे सर, ये आपकी बेहन, हर वक्त मुझा धंकाती रहती है, ये ना किया, तो अंदर करवादूगी, वो न करती है, हाहा, देखो ना भईया, हायर स्टडीज के लिए गवर्मेंट इसे स्कॉलिशिप देरी, और ये जनाब है, जो जाने से इंकार कर रहे है, भईया, हमारी सगाई को अभी तीन हफते भी पूरे नी हुए, और ये मुझे, तीन साल के बनवास के लिए, कैनेडा हाई उर रहा, तुमारी मंगेटर का सवार, तो मेरा नाह में अर्चुन रनावत, टोंट वोर्य, हालो? हलो नमकराम तेरे राज में वो हराम जादा अर्चुन रनामत एड़ा और मेरे आत्मयों को कुत्ते की माफिक तडपा तरपा कर माँ जाला और तू सीयाम की कुर्सी पर बैठकर अंटे देरा अपने चूले गरम करा तू नहीं नहीं भाई वो क्या है के बीच में मत भल अगर तूने उन पुलीस वालों का कोई गेम नहीं किया तो मैं तेरी पूरी नसल का गेम कर जालूँगा अंगर भाई वो मैं सुवर की आउलाद अगर साट करोड में मैं सरकार बना सकता हूं तो साट रुपे की गोली तेरे भेजे में उतार कर तुझे और तेरे पूरे खांधान को खालास कर सकता हूं क्या हुआ कशी जी कौन था बाप था मेरा मेरी मां का यार था जफर सुपारी अबे यश्वन देश पांटे तुझे पूरें से उठाकर यहां मुंबई का पुलिस कमिशनर बनाया किस वास्ते हैं अपने बाप की बारात में नाचने के वास्ते बारात या खेरात में नहीं पूरे धाय खोके देखर बनाओ मुंबई का पुलिस कमिशनर एलो सुना कुलकर नहीं ये साला अपने धाय खोके को रोता है अबे समझा अपने बाप को वो एनकाउंटर स्क्वेड वाले जफर के आद्मियों का गेम बजा डाले तू क्या भजिये ताला हा था अब जा जा करद कर दे एनकाउंटर स्क्वेड मेरे को बिलकुल नहीं मांगता है ये पुलिस का दस्ता समझा की नहीं सब कुछ मेरे हाथ में नहीं है काशी जी तो फिर क्या है तेरे हाथ में बाबा जी का घंटा अरे मैं क्या इस देश का ग्रियम मंत्री हूं काना सब कुछ मेरे हाथ में नहीं है इसमें डीजी और सेंट्रल होम मिनिस्ट्री भी इन्वॉल्ड है ऐसे उबलने से काम नहीं होगा जो कुछ भी करना है सोच समझ के होश्यारी से करना होगा काशी जी सब सब पहले तो आरजुन रानावत का और उससे भी पहले हैदर एली का सोचुग हैदर आरजुन की आँख और कान दोनों हैं पूरा मुख्विर नेटवर्क वो हैंडल करता है हैदर गया तो समझ लो कि आरजुन की रिड़ की हड़ी तूट गई काशी जी हैदर का इंतजा मैं करूगा उसकी जाद को मुद्दा बनाकर मैं उसके तबादले की कोशिश करूगा कोशिश नहीं तबादला करो तबादला और वो भी दिल्दी यू है झाल अर्जन साहब, अले रुकिये, रुकिये कहिए माना कि आप स्ट्रॉंग और साइलिन टाइप्स हैं जो अपनी दिल की बात जुबापनी लेकर आते हैं लेकिन आप अपनी इन आँखों का क्या करेंगे आप कह करेंगे हमारी कहने का ये मतलब है कि आपकी आँखों से साफ जाहिर है कि आप हमसे बेताहशा महबबत करते हैं और कुछ अच्छ तो ये बताईए अंगूठी गले में पहनी चाती है या उंगली में नाक में मजाग छोड़िये बताईए ना उंगली में तो फिर हमारा हाथ थामिए इस अंगूठी को हमारी उंगली में पहनाईए और हमें अपना हमसफर बनाईए हमसफर जी पहले आप हमें इतना सफर अमत कराईए जी अंगूठी तो मैं आपको बाद में पहनाऊँगा पहले आप ये पहन लेजी चन्नत, खुपसुर्ती ठकी विजाद अच्छ लगती जिस दिल को मुहाबत हो जाए वो दिल तो काफिर हो जाए फिर रब रूठे यहाँ जग छूठे फिर दंभी आखिर हो जाए दमास्त दमास्त अब जब इश्क का जादू चड़ता है हर चीज बेगाने लगती है हाँ जब इश्क का जादू चड़ता है हर चीज बेगाने लगती है आशिक तो दिवाने होते हैं दुनिया भी दिवाने लगती है आँखों में नशाचा जाए जीने कमजा जाए दल बहका बहका जाए आचा जाए घए दिवाने लगता है आचा जाए बहका जाए पूर्ण इए यह लगता आचा कि तक प GOT यह दो ऩदिन लेख 1400 कि जिए से एकता है लोड़ रहा प्लेकर देडि़ घचे episode कद्र्या सीने में तू बार लगाने है आजा दु डूपा डूपा जाएं तू इसको बचाने है आजा तू इसको बचाने आजा, तू इसको बचाने आजा दिल हाथ से निकला जाए, दिल धड़का धड़का जाए, दिल बहका बहका जाए एक चीज मुहाबत होती है, वो जान की आपत होती है ये जान का सोदा करी डाले, ये रेंधी कोयाबत होती है कामास कामास हैदर अली यह रहा तुम्हारा ट्रांसफर ओर तुम्हारी जात की वज़े से तुम्हें एंकाउंटर स्कोर से निकाला जाता है तुम अपना चार्ज एसे पी अरजुन रानावत को सौप दो लेकिन क्यों सर स्पेशल इंवेस्टिकेशन टीम इस वक्त मुंबई अंडर वर्ल्ड और उनके आएसाई एजन्स का परदाफाश करने का काम कर रही है और उनका ये कहना है कि ऐसे में हमारे कुछ आफिसर्स का रवया उन आएसाई एजन्स के साथ नर्मिका हो सकता है आप साफ साफ क्यों नहीं कहते सर कि मेरा ट्रांसफर इसलिए किया जा रहा है क्योंकि मैं मुसल्मान हूं और इसलिए मैं मुसल्मान मुझरिमों का साथ हूंगा ये देखिए ये गोलियों के निशान देखने हैं आप ये मुसल्मान आतंगवादियों के गोलियों के निशान है मेरे रिवालवर से निकलने वाली गोली मुझरिम से उसकी जाथ या उसका मजब नहीं पूछती के वो हिंदू है या मुसल्मान इस रिपोर्ट से आप मुझे ये जताना चाहते हैं के मेरी साथ मेरा मजब मेरे देश दोई होने का प्रमान पत्र है अगर मैं अपना सर काट कर भी इस डिपार्टमेंट के लिए चड़ा दोना तब भी ने यकी नहीं होगा के हैदर अली एक सच्छा हिंदुस्तानी है एक देशवक्त ओफिसर है नो आइडोंट केर नहीं अगर मत्दर अली नहीं नहीं करने मुझे यह नौकरी अर्चौन कमिशनर हैदर अली वो मुसल्मान है जो इस वर्दी के बगैर भी अपने मुल्क अपने वतन के लिए जान दे सकता है यह अपने बहुत गलत के असर देश-द्रोही की कोई जात नहीं होती ना वो हिंदु होता है ना मुसल्मान सिर्फ मेरा राजपूत यह आपका ब्रहमन होना हमारी देश-भक्ति का प्रमान-पत्र नहीं हो सकता ऐसी घटियक कम्यूनल सोच सैक्रोहाइदर अली जैसे मुसल्मान नौजवान को इस देश से दूर गलत रास्तों पे ले जाती है तुम समझते क्यों नहीं यह फैसला यहां नहीं होम मिनिस्ट्री और डिरेक्टर जनरल अफ पुलिस के दबतर में होता है पुलिस कमिशनर के सामने अपने बेल्ट उतार कर बवरिय डिपार्टमेर को गाली दे का निकला तुम्हारा वा बत्तमीज जोनियर साही है और हम सब सामप्रदाइक हैं कम्यूनल हैं क्यों यही कहना चाहते हूं न तुम अगर आपके सीनेज़ आपको बला कि यह कहें कि क्यूंकि आप सरदार हैं आप खालसानी आतंकवादियों का साथ देंगे और आपका ट्रांसफर पंजाब से किया जाता है तो शायद आपको भी अच्छा नहीं लगता सर जब आपको सिक टर्रे से लड़ने से नहीं रोका गया तो पिर हैदरा अली खान को मुसल्मान आतंकवादियों और आएसा एजिंसे लड़ने से क्यूं रोका जा रहा है बगएर किसी गवा या सबूत के सिर्फ जात दिक होई शक की बुनियाद मानना अनकॉंसिट्यूशनल है अज सब विद्धाने के सर हमारा कॉंसिट्यूशन करम प्रदान है बेस्ट मैन फॉर दे जॉब धरम प्रदान नहीं सर हादर अली खान वो सिपाई है जो अपनी वर्दी पर लाखों पेबंद लगा सकता है मगर दाख कभी नहीं लगने देगा सालों ने कद्दार तो साबित करी दिया है अब शायद किसी रोज एंकाउंटर में मुझे कोली सोड़ा देंगे क्या है यह मेरी गिरिफतारी का वारंट या फिर एक गद्दार के घर का साच वारंट नहीं दो पैग और पीने के ओर्डर्स हैं लेकिन खुशी में क्या मतलब बढ़कर तो देख तेरा ट्रांसफर कैंसल हो गया यह सब तुने मेरे लिए किया नहीं अपने लिए क्योंकि पुलीस डिपार्टमेंट को तुम जैसे ऑफिसर्स और मुझे तुम जैसे दोस के सक्सरोत है ऐसी बात है तो तुझे भी मेरे लिए कुछ करना होगा मांग कर तो देख तो सुन मा को जन्नत जैसी बहू राखी और मुझे जन्नत जैसी भावी और तुझे जन्नत जैसी बीवी की सक्सरोत है चर्स चर्स हम तुम को निगाहों में इस तरह छुपा लेंगे हम तुम को निगाहों में इस तरह छुपा लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुम को चुरा लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुम को चुरा लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुम को चुरा लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुम को चुरा लेंगे हे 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 आधे के बिचिया बोले हाथां तो पंग ना बोले पेरों की पायल बोले सुनले मेरे यारा । मिल गए, हर खुशे मिल गए, आशिके मिल गए हम दिल को महाबत का हम दिल को महाबत का आईनों बना लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुम को चुरा लेंगे हम तुम को निगाहों में इस तरह छुपा लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुम को चुरा लेंगे तेरी आशिकी में जाना दुनिया भुला देंगे तुम चाहे बचो जितना हम दूंका चरा लेंगे देवी पूजा के दिन तेरे पैर इस घर में पड़े है मेरे तु भागे ही खुल गए सदा सुखी रहो बेटी ये शगुन है राखी ने खास तोर पर उस दिन के लिए बनवाय थे जब उसकी होने वाली भावी पहली बार इस घर में आएगी ये लो बेटी जब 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 मेरी बेटी ये हाथ यूई मेरे सर पर बनाई रखेगा माजी मा ये लो चलो भावी मैं तुम्हे अपना घर दिखाती हूँ जाओ बेटी जाओ अच्छी है तुम बैचो मैं खाने का इंतिजाम कर कहती हूँ अच्छी है अच्छी है तु तो यार बिस्तर पर बड़ी सोला साल की लउंडी की तरह घब रहा है जब कि मैं इस प्रदेश का डेपुटी सीम बड़े भाईया सीम हो तो वो दो टके का अर्जुन रानावत और उसकी इंक्वाइरी रिपोर्ट हमारा क्या घंटा उखड लेगी अखबार नहीं पड़ते क्या नहीं पड़ते तो पढ़ना शुरू कर दो एक जैस्वाल रिपोर्ट के लीख हो जाने से एक डीजीपी एक कमिशनर और दरजनों अफिसर सर रहे हैं कस्टडी में घंटा उखड चुका है उनका समझें और सुनों काशी जी हमारे और अंडर्वर्ल के तालुकात पर अरजुन एक रिपोर्ट तैयार कर रहा है अगर उसने हमारी जड़ेंग खुदना शुरू कर दी तो वो खुदाई हमारे और अंडर्वर्ल के झेकस को खोद के लख दीगी उस रिपोर्ट को किसी भी कीमत पर हासिल करो काची जी अगर वो फाइल दिल्ली तक पहुँच गई तो हम सब होंगे सलाखों के पीछे और कहीं अकशी बदरी वो जाली दस्तावेश जो हमारी प्रिंटिंग प्रेस में छप रहे हैं न कल हमें मिल जाने चाहिए जीवई और हाँ रहास सवाल अर्जुन राणावत की रिपोर्ट का तो कल वह रिपोर्ट मुख्यमंत्री काशिनात्रवेदी की मेज पर होगी अर्णावोर्ट में अर्णाविशं और है आख मुझको की रिपोर्ट में छुदके अर्णावीर अर्णावीर ऑ्रेस में जाफ में प्रिंगाँ जार्णा जाँएरोग्या । कुछ ही याद आया, A.C.P. अर्जुनानावत हम कहें थे न तो से एक दिन हम एक कुर्सी पर बैठेंगे और तू हमें सलाम करेगा याद आया ये गलत फेमी ये तुम्हारी काशी तरवे थी मैंने सम्वेधानिक पद इस कुर्सी को सलाम किये तुम्हें नहीं क्योंकि इस कुर्सी पर बैठने वाले तो आते जाते रहते अपनी ओकात में रह आसे हम तेरे मालिक और तू हमरा नोकर नोकर मैं जनता का हूँ किसी के बाप का नहीं I'm a public servant and so are you काम की बात कर मुझे यहां क्यों बलाया है तो फिर सुन ले ग्रह मंतरा ले मैंने अपने पास रखा है इसलिए हम आदेश देते हैं मुंबई के माफिया सरगनाओं की जानकारी का ये जो तूने डाटा बैंक तयार किया है न ये मुझे देते जानता था जिसके तलवे चाड़ कर तू उस मकाम पर पहुचा है उसका बाई खाता तू मुझे जरूर मंगेगा ये ले संभाल के रख कॉन्फिडेंसल ये है असल बहुत महनत की होगी तूने इस बनाने में न मगर देखा एक ही जटके में हमने इसे जला कर खाक कर दिया क्यों भाईया दिल तो बहुत दुखता होगा तुमारा नहीं नहीं दिल तो बाप का दुखेगा चीफ मिरसा साब और शायद दोहरा भी पढ़ जाए क्योंकि इसकी एक कॉपी सेंट्रल होम मिनिस्ट्री दूसरी कॉपी प्रेजिडन्स ओफिस और तीसरी कॉपी प्राइम मिनिस्टर्स ओफिस अल्रीडी पहुंच चुकी है तेरे माफिया पाप पच नहीं पाएंगे सफर सुपारी के तल्ले क्या कहा तुने मुझे दल लगा मुझे काशी को दल लगा मुख्यमंत्री को दल लगा तो ओकोड़े के पुलिस अफसर तेरे उकास गहे क्या उकास थेरी काशी तरिवेदी इस उमर में जब हट्डियां तूटती है तो बड़ी मुश्किल से जुर्दी हाथ नी चिकर अब मैं तुझे तेरी आखात दिखाता हूँ मुख्य मंतर को मारा तो ने नहीं एक देश भक्त इमांदर जन्ता के नौकर ने एक देश द्रोही पहिमांदर जन्ता के नौकर को मारा है काशीत्रिवेदी, अर्जुन रणावत नाम है मेरा मैं मौत को तक्या और कफन को चादर बना कर उड़ता हूँ जाहिंद हाँ बोल पाथ सो पचपन कौन अर्जुन साप नहीं मैं हैदर बोल रहा हूँ बोल क्या खबर है साप, जिसम फरोशी के धंधे के लिए हिंदुस्तान के अलग-अलग हिस्तों से लाई गई नावाली लड़कियों को पुराने जसई रेलबे याड में छिपा कर रखा गया है और आज रात उन्हें बुम्बई के अलग-अलग चकलों में पहुंचाया जाने वाला है आप जाकर उन्हें बचा लीजिए सर तुम फिगर मत करो, हम फौरण वहाँ पहुचते हैं मुझे बत्मारताथ, मुझे दर्ट यहां तो कोई भी नहीं है सर कहीं पांस्तो पच्पान की खबर जोठी तो नहीं सर कहीं ट्रैप तो नहीं हां यह ट्रैप है तुम सब की मौथ का ट्रैप जफर सुपारी तू हां मैं जफर सुपारी हिंदुस्तान में देख चारो तरफ एंकाउंटर स्पेशलिस्ट एंकाउंटर तो आज मैं करूँगा तेरा तेरे दोस्त तरजुन रनावत का और पूरी मुंबई शेहर का देख पूरे पांसो टन अर्डियक्स लाया है जफर सुपारी बुढ कर देख अच्छा हुआ तू अपने साथ अपनी अर्थी का सामान ले आया है जफर अरे तू क्या मुंबई को शम्शान बनाएगा तेरे ही लाय हुए आर्डियक्स में तेरी चिता चलाएगा ये हैदर अली खान अर्डियक्स झाल हम पजच चुके हैं सर हमारे पांच साथ ही मारे जा चुके हैं अब पीछे हटने के स्वाए हमार बाद दूसरा कोई रास्ता नहीं है सर यह वक्त पीछे हटने का नहीं है दोस्तों वक्त है इस वर्दी का कर्ज चुकाने का और आज हम सब मिलकर इस वर्दी का कर्ज जरूर चुकाएगे कितनी बुलिट्स बची हैं हमारे पास लास्त मैगजीन है सर दोस्तों हमारा प्राइम टागेट है जफर सुपारी के लाई आडी एक्स को तबाह करना मैं उसी तरफ बढ़ रहा हूँ तुम दोनों मुझे कवर दोगे कोई शक नो सर किता अन्यों कोई नू़ं किता प्रफिर्ण मैज झाल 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 याल भ्हाल झाल याल याल झाल झाल एडाव झाल झाल जाफर सुपारे, तू मुंबई शेहर को राख तो के डेर में तबदील करने निकला था ना, देख, तेरे ही चल रहे इस RDX में, आज हैदर अली खान, तुझे राख के डेर में तबदील करेगा। तू गद्दार? हाँ एदियले! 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 हाँ क्यूं मापो से महराश्ट्र पॉलिस सेवा जा ओल्ड जसेही रेलवे यार्ड में तेरे भाई हैदर और उसके साथियों की लाशें तेरा इंतजार कर रही है कर दो जाशाए्ट्र एंट कर दो यो जाशा कर दो जाता है कर दो जाता है ऑईचा करो करते हनुी हाई झाल झाल खू झाल झाल का झाल झाञय करें let दोड ब करें पूत दोत जु אות झाल करेंटर बा piece हैं तो HOLter! हैंद भाइडर! हैंद रह बदर! आजर देश को ये जन दे दिया हमें वतन बेगर्व है मुझे प्रेस को ये बताते हुए सक्त अफसोस हो रहा है कि क्राइम कंट्रोल स्कॉड का सबसे जाबाज ओफिसर हैदर अली खान अंडर वर्ड और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस आएसाई का एजेंट था पाकिस्तान के इशारे पर आएसाई और अंडर वर्ड मिलकर मुंबई में दुबारा सीरियल बॉम ब्लास करने वाले थे जिसके लिए इंस्पेक्टर हैदर अली पान्सो टन आर्ड एक्स मुंबई में लाने के लिए उनकी मदद कर रहा था इंस्पेक्टर अवस्ती ने मौकाई वारदात पर पहुँच कर उनके इस खतरनाक मिशन को नाकामयाब कर दिया अवस्ती ने ना सिर्फ उस पान्सो टन आर्ड एक्स को तबाह किया बलकि गदार हैदर अली खान और उसके साथियों को इंकाउंटर में मार गिराया हैदर अली के घर पर मारे गए चापे में हमें कुछ फ्लॉपीज, फॉरिन बैंक अकाउंट्स, जाली पासपोर्ट्स, नकली वीजाज और आईसाई के आइडेंटिडी कार्ट्स बरामद हुए है जो हैदर अली के पाकिस्तानी दलाल होने के पुखता दस्तावेज है सबस्टाइब अलाल पाकिस्ताइब पारे! किसी से उस हादसे के बार में जिकर ना करने की किसम खाई थी मैंने और आज मैं ही वो कसम तोड़ रहा हूँ नहीं किस तुछ नहीं दोड़ से किसम लेकर पार में जिकर पार ताहसे बना करेकर पार पार करेंदे लेकर रहा हुआ ठी हमेंaje फ्राइब आप करना निदोर प्राइब। त्यागी जी, ये क्या खबर लिगा रहा है? समर सिंग पुलिस की नौकरी से इस्तीफा देकर, राणावत का मुकदमा लड़ रहा है? उसने वकालत नामा भी दायर कर दिया है? इसमें इतना घबरानी की क्या बात है, काशी जी? समर सिंग वकालत कर चुका है, ये दुनिया जानती है, लेकिन वो एक जजबाती और शौकिया वकील है, और हम सच को जूट और जूट को सच साबित करने वाले पेशेवर वकील हैं, चलिए, अरे मगर हमें कुछ तो करना पड़े हैं, काशी जी, जितने जूटे सबूत हमारे पास हैं, और जो आरोब पत्र मैंने बनाया है, उसके बाद समर सिंग तो क्या, साक्षाद भगवान भी अगर अगर अदालत में उतर आए, तो वो भी रानावत को फांसी के फंदे पर जूलने से नहीं बचा सकता, तग गेम इस ओवर, यूर आउनर, अरजुन रानावत के साथ 15 सालों से काम कर रहे आफिसर्ज को, मैं पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ, ये गवा, इस अदालत को बताएंगे, के अरजुन रानावत कौन है, उसका कैरेक्टर क्या है, और सत्य क्या है, इजाज़त है, यूर आउनर, ये वो अरजुन रानावत है, जिसे लोग मुंबई का शेर कहते है, माफिया वालों का तो सिर्फ इसका नाम सुनकर मूत निकल जाया करता था, जैस सहाब ये वो अरजुन रानावत है, जिसके कारण अंडरोल वाली ये शेहर तो क्या, मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो गए, यूर आउनर, अगर पुलिस फॉस में अरजुन और हैदर अली जैसे आफिसर नहीं होते ना, तो ये माफिया वाले पुलिस को अपना तल्ला और मुंबई शेहर को अपना चकला बना चुके होते, मगर ये तो इस देश का दुर्भाग्या है, कि अपना फर्ज निभाते हुए, एक को बदनामी की मौत मिली, और तूसरा इस कटगरे में खड़ा है, अब मैं अरजुन रानवत की माँ, शकुंतला देवी को विटनस बॉक्स में बुलाने की इजाज़त चाहता हूँ, इजाज़त है, शकुंतला देवी जी, कल जब अदालत आपके बेटे को देश दुरो ही घोशेत करके, मृत्यु दंड देगी, तो क्या आपको इसकी माँ होने की शर्मिंदगी नहीं होगी, अफसोस नहीं होगा, अफसोस, अफसोस तो इस बात का होगा, कि मैंने इसे पैदा क्यूं नहीं किया, अफसोस इस बात का होगा, कि इस देश के हर माने, एक अर्जुन क्यूं नहीं जना, अफसोस नहीं, जजज साब, अर्जुन की मौत पर तो मुझे गर्व होगा, ऐसा ही गर्व, जब भगण सिंग की शाधद की रोज, उसकी मा कहा होगा, हर देशवासी कहा होगा, जज साब, इस जनम में तो क्या, मैं हर जनम में अर्जुन की मा बन कर जीना और मरना चाहती हूँ वाह क्या भाशन है अध्भुत लाजवाब मगर मैं अदालत को याद दिला दूँ कि ये एक सामुही खत्याकांड का मुकदमा है जिसका अरोपी अपना जुर्म कबूल कर चुका है और जजज साहब मैं अपने काबिल वकील साहब को ये भी बताना चाहता हूँ कि मुकदमा सबूतों और गवाहों से लड़ा जाता है भाशनबाजियों नौटंकी और तमाशों से नहीं और फिर जजज साहब जब आरोपी के वकील ने इसकी मा के जरिये इस हत्यारे की तुलना भगत सिंग से करवा ही दी है तो उस शहीद आजम की प्रतिष्टा बचाने के लिए मजबूरन मुझे एक बहुत ही शर्मनाक सच से पर्दा उठाना होगा जिसके बाद दुनिया की हर माँ, हर बहन शर्म से डूप जाना चाहेगी और ये माँ, इसके तो पाउं के नीचे से जमीन खिसक जाएगी योर अनर हाँ तो शकुंतला देवी जी आप अदालत को बताईए कि एक नवंबर की रात को आपकी बेटी राखी दिख्षित कहा थी जवाब दीजे शकुंतला देवी, सामोई खत्याकान की रात आपकी बेटी और इसकी मुझ बोली बहन राखी दिख्षित कहा थी जवाब दीजिए कहा थी बहुत तो तुम ही बताओ अरजुन रनावत एक नवंबर की रात तुम्हारी मुँ बोली बहन राखी दिख्षित कहा थी जवाब दो अरजुन रनावत चुप क्यों इसका जवाब न तुम दे सकोगे और न तुम्हारी ये मा इस सवाल का जवाब मैं दूँगा यूर आउनर एक नवंबर की रात इसकी आवारा बच्चलन और चरित्रहिन पैन मुख्यमंत्री के फाम हाउस में डिप्टी सीम उसके मंत्री के बेटे मुणना त्रिवेदी पुलीस कमिश्टर के बेटे और अनने कई लोगों के साथ रंगरलिया मनारी थी यूर आउनर वो एक हाई सोसाइटी कॉल गल थी यूर आउनर जिसके ना सिर्फ इन मर्दों के साथ बलकि अपने मुख बोले भाई अर्जुन रनावत के साथ भी नाजायस तालुकात थे जो दिन में इसकी बहन और राट में इसकी रखायल थी रख और खेल रखायल जागे अरी अर्जुन वे अर्जुन अर्जुन वे अर्जुन हाँ आद इसको ते माल भी छोड़ा थाए अडूरा आठ आठी कोई रोप इसके आए यह तो सकोर चेक्यूरिटी अड़न आपकड़ लो इसके आउ पकड़ इसके आपकाड़ आज़न दरे इसके के आपको लो आज़न, आज़न तेमेडिस, अर्चॉर, मैं के तू रुख जा, छोड़ दे उसे, तुझे मेरी कसम देखा, देखा आपने, Your Honor, सत्र का गला घोटने का इसे और कोई तरीका आता ही नहीं यह अपने अलावा किसी और मर्द के राकी के साथ नाजायर तालुका देखी रही सकता एक नमंबर की रात को, जब इसने एक नहीं, तीन तीन मर्दों को अपनी रखायल बहन के साथ बिस्तर में पाया तो इसी तरह अपना नियंतन खो बेठा और इसने वो भीश नर सनहार कर डाला, Your Honor जगे! ओर, ओर, ओर! I say stop it! समर सिंग, आपके मुवक्किल की एक और हिंसक हरकत मुझे इसी वक्त कारवाई रोक कर फैसला सुनाने पर मजबूर कर देगी Sorry, Your Honor आज की कारवाई यहीं रोक दी जाती है कल की कारवाई अर्दसेनिक बलून यानी पैरा मिल्टरी फोर्सिस की मौजूदगी में सिर्फ इस केस से जुड़े लोगों की उपस्तिती में होगी पच्दात हराम खोर आज अगर मैं कानून के दाएरे में बंदा होता तो उस त्यागी को गोली मार देता कल इसी अदालत में राखी को पेश करके त्यागी के सफेज जूट का परदा फाच करूँगा मैं लेकिन राखी तो अदालत में नहीं आ सकती सर क्यों? क्यों नहीं आ सकती वो? उसे कल अदालत में आना ही होगा मगर सर, अरजुन की इस केलिंग्स का राखी को बहुत बड़ा सद्बा पहुचा है जब से उसे ये खबर मिली है, वो पत्थर बन गई है खंडाला के सेंट मेरी सेनेटोरियम में उसका इलाज चल रहा है सर जरूर कोई राज है जो अरजुन मुझसे छिपा रहा है मत सर मत बनो, ताखी बताओ, उस हत्याकान के असली वज़ा क्या थी? तुम्हारा एक भाई हैदर अली, बेगेरत बहुत मरतुपा है और दूसरे के उपर देश दोही का इल्दाम है क्या तुम ये बरदाश करपा होगी, कि तुम्हारे भाई अरजुन को सजाए मौत मिले? क्या ये सुनकर जिन्दा रह शुकोगी तुम? क्या तुम्हारा भाई अरजुन एक नीच और करेवए केरेक्टर का आज़ी है ए पत्षर दिल औरच क्या लोगों की लगाई हुई ये दोमत परदाश करपाऊगी तुम? क्या तुम्हारे भाई अरजुन के साथ तुम्हारे नजाइस तलूकात है क्या सुनड़े चकोगी कि तुम आरजुन की रखैल हो? नाााााााााão! मुझे साफ-साफ बताओ बैठी के सच क्या है शायत मैं आरजुन की जिन्दकी बचाशकूँ बताओ सच है क्या है? मैं बताओंगी अंकल मैं बताओंगी किसे चाहिगा है? हुआ हुआ है योर आउनर ये कुछ कागजात हैं जो मैं चीफ मिनिस्टर साहब और पुलिस कमिशनर साहब को दे रहा हूँ आप ज़रा गौर फरमाईए हाँ तो मुख्या मंत्री जी ये आपके हाथ में क्या है ये मेरे चिनाव प्रिचार के पैंफिलेट्स हैं और ये मेरा अख़बार मेरा भारत महान क्या आप हमें ये बता सकेंगे कि ये कहां छपते हैं मेरे अपने प्रिंटिंग प्रेस नागपुर में गुड हाँ तो पुलिस कमिशनर साहब आपके हाथ में क्या है ये, ये हैदर और अरुजुन रणावत के ISI एजेंट्स होने के पाकिस्तानी दस्तावेज हैं पाकिस्तानी गवर्मेंट डॉक्यूमेंट्स लेबरेटरी एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट के मताबिक इन पाकिस्तानी दस्तावेजों की प्रिंटिंग की स्याही वही है जो मुख्य मंद्री जी के अख़वार मेरा भारत महान की है अब तो सिर्फ दो ही बातें हो सकती है योर अनर या तो काशी तर्वेदी जी का अख़वार मेरा भारत महान पाकिस्तान में छपता है और या फिर पाकिस्तानी दस्तावेज इनकी अपनी प्रिंटिंग प्रेस महाराश्ट्र इंडिया में छपते हैं योर अनर ये दोनों महापुरुष इस जरसी बात को भूल गए और इन्होंने अरजोन और हैदर को देश द्रोही साबित करने के लिए अपनी ही प्रिंटिंग प्रेस में ये नकली पाकिस्तानी दस्तावेज छाप डाले इन्हें गिर्फतार किया जाए योर अनर ये आदालत को गुम्रा कर रहे हैं क्योंकि ये केस जूटे दस्तावेजों का नहीं बलकि हत्या का है और इस सत्य को कोई नहीं बदल सकता कि आरोपी ने 18 हत्याएं की है क्या आरोपी के वकील के पास है कोई ऐसी वज़ा है जो इन हत्याओं को जाइस ठैरा सके वज़े है योर अनर तो बताएए वो वज़े और अरजुन को निर्दोश साबित कर दीजिए आप खामोश क्यों है बताएए न वज़ा वकील साब वज़े मैं जानता हूँ योर अनर लेकिन मैं आदालत को पता नहीं सकता हुआ आप जानते हैं की आपका ये बयान आरोपी को म्रिट्यो दंड दिला सकता है हाँ जनाब दे दीजी अर्जुन को म्रिट्यो दंड कि हत्या की क्या वज़ा थी जवाब तीजे समर्सिंग जी इसे मृत्यों दंड दे दीजिए मैं वजह नहीं बता सकता हूं क्यार अनर यॉर अनर वजह मैं बताऊंगी नहीं राखी तुम वापस लोड़ जाओ मैं कहता हूं लोड़ जाओ राखी तुम्हें मेरी कैसे राखी लोड़ जाओ राखी तुम्हें मा का वास्ता है लोड़ जाओ इस नर्ग से नहीं भया हमारे रिष्टे की सच्चाई पताने से आज मुझे कोई कसम कोई भगवान भी नहीं रुख सकता जजबाती मत बनो रखी तुम बर्बाद हो जाओगी हो जाने तो बर्बाद मुझे आज मैं पता कर रहूंगी की हकीकत क्या है एक निवेंबर की नात इस सीम का भाई डेप्यूटी सीम बद्रीनात रवेदी अंडर वर्ड़ डॉल्ड जाफर सुपारी इंस्पेक्टर रमस्थी इस कमिश्कर का बेटा और इनके आपी उचे किन्टैप करके इसके फाम हाउस पढ़ने के इसके फाम हाउस पढ़ने के जुर और अडर मेरा बनतकार करने के लिए गैंग रेप करने के लिए एंपली बयाँ लैंस्पेटर बयाँ बयाँ एंपली जारा लेचार वह बयाँ हुआ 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 इंकाउंटर स्पेशलिस्ट रजुन रिनावत मैं जफर सुपारी अगर हिम्मत है तो सी एम के फाम हाउस परा कर रोक ले अपनी बहन की इज़त का इंकाउंटर सब्वार सुपारी मैं जब कर दो अब एंकाउंटर जब के वी इंकाउंटर तो सुपारी तो साथ जब काउंटर पर कर दो संद्टर दंडे न नियत चेय, दंड नयतिया पुल, दंड नीति रिति क्या था दिनलो गान विवारता दे झाल! शुचित दंड़्षास्ति वजासरमा दंड़ एवाविरक्षति दंड़्षुप्थेश जागर्ति दंड़्षर्मःउर्गुदा झाजत! दिए जड़ दिए तास है तर कि समें जड़ कि पीजय है, अ कि जड़ा है? ज्राइ्ट को अेजर प्राइब को डोड़ सिर्व करें वाल कि अी जिपोर कर तुन हुआ हुआए… अए… हुआ हुआ… हुआ हुआ जू… हुआ हुआ… आह… हुआ हुआ खगी जख खगा नर्च e खख सके लग से करो बहुों भाफ बाफ बाफ गाफ जबाफ अ जाफ जाफ रप जाफ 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 कि न कि अ रही हो जाइए एक पूराय उत्राइए. दंड की चिरिक्याता दिलोकानति वर्तते दंड हशास्टी पजासर्वा दंड के वाभी रक्षती दंड हचुते शुजागर्थी दंड मदर्म अधुर्भुदार्थो सर्भोपते, कल्पते, कल्पते, कल्पते यह है उस नात की अखेकर क्या अब भी कोई जानना चाहता है कि मेरा भाई खामोश क्यूं है और क्यूं वो अपने लिए मौत मांग रहा है अब जाये जद साव यॉर अनर मैं एक सिपाई हूं नहीं चाहिए मुझे जिन्दकी की भीक मुझे चाहिए विजये यह विरकती दीजे मुझे मृत्यु डंड क्यूंके मैं फिर से लोट कराऊंगा और अपने देश की गर्फ की रक्षा में फिर से शस्त्र उठाऊंगा क्यूंकि अरजुन रनभुपी में शस्त्र उठाते थे उठाते हैं और हमेशा उठाते रहेंगे ये अदालत मुख्य मंत्री काशिना त्रिवेदी और कमिशनर देश पांडे पर देश त्रों का मुकदमा चलाने का आदेश देती है और साथ ही समाज और समिधान की रक्षा के लिए शस्त्र उठाने वाले अर्जुन रणावत को सम्मान के साथ आरोप मुक्त करती है गीता में कृष्ण ने कहा है पाप नहीं दुष्ट दलन बे मृत्व शरीर मारती है आत्मा अजर अमर रहे न्याय के लिए लड़ो सदा सद मेरा सद रक्षनाई सद मेरा खन निक्रहनाई हमें वतन बगर्व है जीए तुझे, बरे तुझे बर्दी ये शान है हमारी, बर्दी इमान हमारी बर्दी ये शान है हमारी, बर्दी इमान हमारी बर्दी पहचान है हमारी, बर्दी भगवान हमारी देश को ये जन्म दे दिया हमेवतन बगर्व है